तो दोस्तों welcome back to Sameer movie review. आज हम बात करेंगे एक मूवी के बारे में जिसमें है दोस्ती, इमोशंस और एक आम आदमी का सपना, आपके और मेरे जैसे इंसान का सपना। नाम है Kesav Chandra Ramavath यानी kcr. ये फिल्म एक कहानी है जो सिर्फ एक स्क्रीन प्ले नहीं बल्कि जज्बा बन के दिल को छू लेती है। तुम ये वीडियो एंड तक देखना क्योंकि आज के रिव्यू में सिर्फ मूवी की बात नहीं होगी बल्कि उस जज्बात की भी बात होगी जो हम सबको इंस्पायर करते हैं। अब सबसे पहले प्लॉट और सेटिंग की बात कर लेते हैं। तो स्टोरी की शुरुआत होती है एक छोटी सी ठंडा ट्रेबाइल के विलेज में, जहां एक लड़का केशवा बड़े सपने देखता है, पर उसके सपने सिर्फ अपने लिए नहीं होते बल्कि पूरे तेलंगाना के लिए होते हैं। केशवा के दिल में एक ही इंसान के लिए जगह होती है, वो है चीफ मिनिस्टर kcr, जिससे वो इतना इंस्पायर है कि उन्हें अपना गुरु मानने लगता है। पर क्या ये सपना सच होते हैं? क्या एक आम लड़का अपने हीरो का नजर के लायक बन पाता है? यही है इस स्टोरी का बेस। अब बात करते हैं कैरेक्टर्स की। केशवा का रोल प्ले किया है रॉकिंग राकेश ने, जो अपने डेब्यूट मूवी में आपको जीनियसली इंप्रेस करते हैं। अनन्या कृष्णा जो केशवा की बचपन की दोस्त बनी है, उनका कैरेक्टर भी स्ट्रांग है, स्पेशली उनका इमोशनल कनेक्ट। सपोर्टिंग कास्ट में तेलिकेला भारानी और एमएलए हर्षी राव का केमियो काफी इंपैक्टफुल है। हर एक एक्टर ने अपने रोल के साथ इंसाफ किया है, पर राकेश का डेडिकेशन क्लियरली विजिबल है, स्पेशली उनका ट्रांसफॉर्मेशन एक इनोसेंट विलेज बॉय से एक मैच्योर इंसान तक। डायरेक्शन की बात करें तो यहाँ पर गुरुदेवा अंजी ने अपनी पहली मूवी की डायरेक्ट की है, पर लगता नहीं कि ये उनका डेब्यूट है। सिनेमेटोग्राफी के लिए उन्हें अपने एक्सपीरियंस का पूरा फायदा उठाया है। अब तेलंगाना की लस ग्रीन फील्ड से लेकर हैदरा के चाउटिक सिटी तक सारे विजुअल्स काफी इंगेजिंग है। तुम लिटरली फील करते हो कि तुम केशवा के साथ जर्नी पे हो। स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है, लेकिन डायलॉग ने उसे कवर अप कर लिया है। केशवा का अपनी जिंदगी को लेकर स्ट्रगल्स और उसका kcr के प्रति एडमिरेशन काफी नेचुरली लिखा गया है। और म्यूजिक की बात करें तो चरण अर्जुन के दिल जीत लिया है। गाने स्टोरी में सीमलेसली बैंड होते हैं और बैकग्राउंड स्कोर केशवा के इमोशंस मोमेंट्स को ज्यादा एलिवेट करता है। अब बात करते हैं स्टोरी प्रोग्रेशन की। फर्स्ट हाफ काफी ग्रिपिंग है, जहां आपको केशवा और उसके दोस्त के बीच की दोस्ती, उनके सपने देखने मिलते हैं। एक टर्निंग पॉइंट आता है जब केशवा हैदराबाद चला जाता है अपनी आइडेंटिटी और सपनों को रियलाइज करने के लिए, पर वहीं पर उसका स्ट्रगल शुरू होता है। हर दिन नए चैलेंजेस, नए हार्ट ब्रेक्स। सेकंड हाफ में मूवी थोड़ी स्लो हो जाती है, पर क्लाइमैक्स सब संभाल लेता है। तुम लिटरली अपने सीट पर एज पे आ जाओगे। क्या केशवा अपने सपने को पूरा कर पाएगा? ये मूवी सिर्फ एक कहानी नहीं है, ये एक ट्रिब्यूट है तेलंगाना के लीडर्स के इफेक्ट्स को और एक आम आदमी के सपने को। kcr सिर्फ एक पॉलिटिकल नहीं बल्कि एक विजन है जिसे केशवा फॉलो करता है। फिल्म ये मैसेज देती है कि अगर तुम्हारे सपने सच्चे हैं और तुम उन पर मेहनत करते हो तो कुछ भी पॉसिबल है। जो चीज मुझे सबसे ज्यादा पसंद आई वो है मूवी के इमोशंस डेप्थ। केशवा और उसके दोस्त के बीच का कनेक्शन इतना जेन्युइन है कि तुम अपने बचपन के दोस्त याद करने लगते हो। राकेश की एक्टिंग।
एक्टिंग और अंजी की सिनेमाटोग्राफी ब्लेंड काफी है। और हाँ, क्लाइमेक्स तो वाह, मतलब एकदम गूजबम्प मोमेंट। पर हाँ, कहानी कुछ जगह थोड़ी ड्रैग होती है, स्पेशली सेकंड हाफ में। और अगर तुम एक edge of the seat thriller expect कर रहे हो तो ये मूवी तुम्हारे लिए नहीं है। ये एक स्लो बर्न ड्रामा है जो अपने कैरेक्टर्स और इमोशंस पे ज्यादा फोकस करता है। अब बात करते हैं हमारे यूजुअल प्रोज और कॉन्स की तरफ। तो प्रो है मूवी का मैसेज और राकेश की परफॉर्मेंस एकदम टॉप नॉच है। तुम जेन्युइनली केशवा के सपने के साथ कनेक्ट करते हो। अब कॉन्स की बात करें तो सेकंड हाफ थोड़ा ज्यादा खिंचता है, एडिटिंग थोड़ी टाइट होती तो और इम्पैक्ट क्रिएट करता। अब कंक्लूजन की भी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, केशवा चंद्रा रामावत एक इंस्पायरिंग जर्नी है जो तुम्हारे दिल को जरूर छुएगी। अगर तुम इमोशनल स्टोरी, स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर्स के फैन हो तो ये मूवी मिस मत करना। तुम्हारे सपनों के लिए जो स्ट्रगल्स दिखाया गया है वो रिलेटेबल है। तुम्हारे लिए ये एक परफेक्ट वीकेंड वॉच हो सकता है। तो जल्दी से टिकट बुक करो और मुझे comment सेक्शन में बताना कि तुम्हें ये मूवी कैसी लगी। और हाँ, और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक मारो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। मिलते हैं अगले रिव्यू में एक और धमाकेदार मूवी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।